नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं कि ये जो हमने जो बिश्नोई नाम लिखकर बता दिया, उसके आगे हम क्या नाम लिखेंगे और उसके नीचे जो डिजाइन बनाएंगे वो किस प्रकार से बनाएंगे। तो आप ये वीडियो पूरा देखें, इसमें आपको पूरी जानकारी दी, दी जाएगी कि आप नीचे क्या नाम लिखेंगे। तो यहाँ पे दो रस्सी दबाकर हमें तीन रस्सी उठानी है। उसके बाद में यहाँ पे हमें पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और फिर हमें तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठानी है। उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और उस फिर हमें यहाँ पे एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है। तो ये तीन रस्सी उठाने के बाद में हमें तीन रस्सी दबानी है और फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबानी है। अब हम यहाँ पे पांच रस्सी उठाएंगे और पांच रस्सी उठाने के बाद में हम तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी सॉरी तीन रस्सी उठा लेंगे और फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठा लेंगे। अब हम यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन पांच रस्सी उठाएंगे और फिर हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठा लेंगे। उसके बाद में हम यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और फिर हम यहाँ पे एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और एक रस्सी दबाकर यहाँ पे हम गुंडी लगा देंगे। तो आप देखिए इस प्रकार से हम ये गुंडी लगाते हैं। इस प्रकार से आप यहाँ पे गुंडी लगा लीजिए इस प्रकार से। और ये गुंडी लगाने के बाद में आप देखिए कि हम इस रस्सी को वापस खींचते हैं तो ये गुंडी हमारी टाइट हो जाती है और वापस हम इसको डोरी को दूसरी तरफ से खींच लेते हैं और यहाँ पे दूसरी तरफ भी गुंडी लगाते हैं। तो देखिए हमने जॉइंट जो जॉइंट लगाया था उस वो किस प्रकार से लगाया था उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देखूँ दे दूंगा, तो आप वहाँ जाकर देख सकते हो। तो आप देखिए ये जो गुंडी लगा दी है और गुंडी लगाने के बाद आगे किस प्रकार से बनेंगे आप वो भी देख लीजिए। इसको पास में चिपका दिया है। पास में चिपकाने के बाद में आप आगे किस प्रकार से बनाते हैं आप वो देख लीजिए। तो हम ये जो नीचे जो नाम लिखने जा रहे हैं वो क्या लिख कर बताएंगे आप देखिए, पूरा लास्ट तक देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा क्या लिखा है। तो अब हम यहाँ पे तीन रस्सी दबाएंगे और उसके बाद में तीन रस्सी उठाएंगे, फिर हम आगे तीन रस्सी दबाएंगे और तीन रस्सी उठाएंगे और फिर अब हम यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से, और यहाँ पे भी हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। और ये जो नई डिजाइन स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाएंगे और फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। उसके बाद में फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है और यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर एक रस्सी दबानी है। तो ये एक रस्सी दबाने के बाद में तीन रस्सी उठाएंगे और फिर यहाँ पे भी हम तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे और आगे हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और फिर हम एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में हम तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे और दो रस्सी दबाकर गुंडी लगा देंगे। फिर हम आगे किस प्रकार से बनेंगे आप देखिए। यहाँ पे हम अभी चार रस्सी दबाएंगे। चार रस्सी दबाने के बाद में तीन रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में हम तीन रस्सी दबाएंगे और फिर हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। और उसके बाद आगे भी हम तीन रस्सी उठाकर एक रस्सी दबाएंगे इस प्रकार से। और उसके बाद में हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे और उससे आगे भी हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे और उसके बाद हम तीन रस्सी उठाकर एक रस्सी दबाएंगे इस प्रकार से। अब हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, सॉरी दो रस्सी दबाएंगे। हम इस डिजाइन को नया बनाने जा रहे हैं इसलिए हमने दो रस्सी दबाई है। फिर आगे हम चार रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। उसके बाद में हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे यहाँ पे भी, और फिर हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। आगे भी हमें तीन उठाकर तीन दबाना है। उसके बाद में हमें तीन उठाकर चार रस्सी दबा देनी है। अब हम यहाँ पे भी आप देख लीजिए, चार रस्सी उठाएंगे जो पहले ही की वो यहाँ पे नई डिजाइन बनाएंगे चौकड़ी वाली, तो उसके लिए चार रस्सी उठाकर एक रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। उसके बाद में हम आगे भी तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे और यहाँ पे पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। उसके आगे हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। उसके बाद में हम पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। तो इस प्रकार से पांच रस्सी उठा ली। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाएंगे। तो आप देखिए यहाँ पे हम नई डिजाइन बनाने जा रहे हैं और उसके बाद में हम पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। उसके बाद में हम एक रस्सी उठाएंगे यहाँ पे और उसके बाद फिर हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठा लेंगे, सॉरी पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। आगे भी हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे इस प्रकार से। और फिर हम तीन रस्सी उठाकर फिर आगे भी तीन रस्सी दबाएंगे। उसके बाद में हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाकर यहाँ पे गुंडी लगा देंगे। अब आगे किस प्रकार से बनाते हैं तो आप देखिए, यहाँ पे चार रस्सी उठानी है और आगे दो रस्सी दबानी है। तो चार रस्सी उठाकर दो रस्सी दबा दी। अब तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है और फिर आगे भी हमें तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है और फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है और इससे आगे भी हमें तीन रस्सी उठाकर आगे की तीन रस्सी दबानी है इस प्रकार से। अब हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे और फिर हम तीन रस्सी उठाकर चार रस्सी दबाएंगे। ये चार रस्सी दबा दी। इससे आगे हम छह रस्सी उठाएंगे। यहाँ पे छह रस्सी उठाने के बाद में हम पांच रस्सी दबा देंगे। फिर हम तीन रस्सी उठाकर एक रस्सी दबाएंगे। उसके बाद में आगे हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे इस प्रकार से। अब इससे आगे भी हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। फिर आगे भी तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे और आगे तीन रस्सी उठाकर एक रस्सी दबाकर यहाँ पे गुंडी लगा देते हैं। अब किस प्रकार से बनाते हैं आप देखिए, चार रस्सी उठानी है। चार रस्सी उठाने के बाद में हमें तीन रस्सी दबानी है। यहाँ पे तीन रस्सी दबाने के बाद तीन रस्सी उठानी है। फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है। अब हम यहाँ पे एक रस्सी दबाएंगे और उसके बाद में तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। तो हमारा ये जो आगे दो लिखा है वो पूरा हो चुका है। यहाँ पे हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। फिर हम तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। फिर यहाँ पे हम छह रस्सी उठाकर तीन रस्सी चार रस्सी दबाएंगे। उसके बाद में तीन रस्सी उठाएंगे। पहले छह रस्सी उठानी है, फिर चार रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है। अब यहाँ पे भी हमें तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और उसके बाद आगे भी तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है, फिर भी तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है इस प्रकार से। तो ये जो हमने बना दिया है, अब इस साइड हम घुंडी लगा देते हैं इस प्रकार से। तो ये चैन लगाने के बाद में हमें इस प्रकार से ये गुंडी इसके अंदर डालकर ये चैन को पूरा किया जाता है। तो अब देखिए हमारी ये जो चैन है यहाँ पे इस प्रकार से हम लगा दी है। ये लगाने के बाद में हम दूसरी तरफ वाली गुंडी भी लगा देते हैं। तो आप देखिए इसको वापस खींचकर हम ये जो दूसरी तरफ की जो गुंडी है इसको भी लगा देते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें ताकि जब भी मैं इसका नेक्स्ट पार्ट अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप उसको देखकर आसानी से चारपाई को बनना सीख सकें। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। धन्यवाद।